City police south zone task force के तरफ से सिद्दीपेट पुलिस स्टेशन के साथ मिलकर एक notorious house burglar Saddam Ali alias Imran Ali Ali की गिरफ्तारी हुई और उसके अकॉम्प्लिस के साथ गिरफ्तारी के बाद जो टोटल स्टोलन आइटम रिकवर हुआ उसमें 61.7 tolas gold, silver ornament 1.1 KG, all worth रफली 32 लाख रुपीस। ये इस केस में जो मेन अक्यूज है मोहम्मद सद्दाम अली एलियस इमरान, रिसेंटली लगभग एट हाउस ब्रेक ब्रेकिंग का केस किया था, नाइट नाइट हाउस ब्रेक, जिसमें कि सिद्दीपेट, गुंटूर और वारंगल कमिश्नरेट के केसेस हैं। इसके ये रहने वाला बोडुप्पल हैदराबाद का है और वेल्डर का काम करता है। इसका जो दूसरा साथी है मोहम्मद अनवर अली सन ऑफ कासिम अली, वो भी बोडुप्पल हैदराबाद का रहने वाला है। ये नोटोरियस क्रिमिनल के ऊपर अभी तक लगभग 53 केसेस हैं हाउस बगली बर्गलरीज के पूरे तेलंगाना स्टेट में। और उसका एक एसोसिएट पोत राजू जो कि मलकाजगिरी का रहने वाला है, ये दोनों मिलकर 2015 में क्राइम शुरू करे और ऑक्टो और उसमें गोपालपुरम पुलिस स्टेशन के तरफ से 2018 में पीडी एक्ट में डिटेंशन भी हुआ था और उसके बाद अक्टूबर 2020 में ये जेल से बाहर आने के बाद दोबारा क्राइम शुरू किया, जिसमें कि सिद्दीपेट, वारंगल और गुंटूर कमिश्नरेट में एट हाउस बर्गलरीज ये लोग किए, जिसमें कि Guntur Pattabhipuram police station, Warangal Subedari police station, Kakatiya university police station, Siddipet two town police station, Siddipet one town police station के केसेस भी इन्वॉल्व हैं। ये पूरे ऑपरेशन में हमारे additional DCP task force Chakravarthy Gummi और उनके साथ टास्क फोर्स की पूरी team, inspector officer S Raghavendra, V Narender Srisailam, Mohammed Thakiuddin, K Chandramohan और सिद्दीपेट पुलिस के ऑफिसर्स मिलकर ये केस का डिटेक्शन किए।